मंदर में भगवान का आशिरवाद लेकर गाय को चारा खिलाकर बिहार में जन विश्वास यात्रा लेकर निकल पड़े हैं तेजस्वी यादव कुछ समय पहले ही बिहार के सेम नितिश कुमार ने आरजेडी के साथ अपना गड़ बंधन तोड़ कर विधान सभा में बहुमत पेश कर एंडिये के साथ बिहार में अपनी सरकार बना चुके हैं जिसके बाद अब बिहार के पूर्व उपमुख्य मंतरी तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा पर निकल गए हैं यात्रा से पहने तेजस्वी यादव ने गाय को चारा खिलाया पूजा अरजना की मंदिर में आशरवाद लिया इस दौरान तेजस्वी ने मीडिया को संबोधत करते वे ये भी कहा कि जनता हमारी मालिक है हम मालिक के सामने जा र पूरी मजबूती के साथ जनता जो है हम लोगों के साथ खड़ी रही और आप सब लोग जान रहे हैं कि नितीश कुबार जी का कोई विजन नहीं है अनाही गरबंधत बदलने का कोई रीजन है उनका ना कोई वीजन है और नाही गरबंधत बदलने का कोई रीजन है तो और जो हमारा लोक धर्म है उसकी प्रधानता के साथ आज हम लोगों के बीच जो है जा रहे हैं और आप क्या सकते हैं कि अपने मालिकों के समख्ष अपने बात को तो अब रखेंगे लेकिन एक तरह का पॉलिटिकल इंशूरेंस भी जो है जनता के साथ यही नई यात्रा पर जाने से पहले लालु यादव ने भी तेजस्वी को खूब सारा आशिरवात दिया तेजस्वी यादव के बयान से ये साफ पता चलता है कि वो जनता के पास जाकर वापस से अगले चुनाओं के लिए अपना काम शुरू कर रहे हैं और साथी साथ ये भ पतक के बीच जनता के मन में आखिर क्या है